हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। नहीं नहीं, अभी इवनिंग है, तो चलिए मेकअप स्टार्ट कर देते हैं। ऐसे ही बैठी हुई थी, सोचा चलिए मेकअप कर लेती हूँ। लेकिन बालों में बहुत ज़्यादा तेल था, लेकिन मेकअप करने में तेल का क्या है, चलिए मेकअप स्टार्ट कर देते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाल को छोड़ देते हैं, फेस में मेकअप करते हैं। तो मेकअप करने से पहले ना हमको स्किन को स्किन केयर करना पड़ता है, ये तो सबको पता है। तो वही स्किन केयर मैं कर रही हूँ। और ये सीरम और जो भी मॉइस्चराइज़र, सीरम, उसके बाद प्राइमर, इतना तो ज्ञान है नहीं मेरे पास। तो मेकअप करने का मेन रीज़न क्या, आप एक सीक्रेट बताती हूँ आपको। मैं ना बहुत देरी तक सोची कि क्या खाने पे क्या बनाऊँ, तो <laughs> मुझे सम, मतलब कुछ अच्छा सा बना बनाऊँ ऐसा कुछ मन नहीं हो रहा था कि जैसे कि शॉर्टकट में कुछ बना दूँ ऐसा मन हो रहा था, ठीक है। तो मैं सोची कि अगर मैं दाल बनाऊँगी तो दाल मतलब एक नॉर्मल सा है ना, तो इतना पसंद नहीं आता है किसी को, तो इसीलिए मैं सोची दाल बना देती हूँ और अच्छे से मेकअप करके एकदम चमक जाती हूँ, ताकि घर जब Husband आए देखेंगे कि एकदम मेकअप होके सज धज के है, तो दाल भी उनको अच्छा लगेगा। ये मेरा ट्रिक है, आप भी इसको ट्राई कर सकते हैं। आ, मैं भी आपको <laughs> आपके केस में भी काम आ जाएगा। जिस दिन सब्जी अच्छा ना बना हो, कुछ स्पेशल ना बना हो, तो इस ट्रिक को ट्राई कीजिएगा, ठीक है। तो मैं तो ये ट्रिक ट्राई करती हूँ तो मेरा तो काम आता है, लेकिन हमेशा काम नहीं आएगा, ये कभी-कभी काम आएगा, ठीक है। तो <laughs> ये है मज़े की बात। हाँ, तो चलिए फिर मेकअप स्टार्ट कर देते हैं। ये मैं प्राइमर लगा रही हूँ। तो एक मैं वीडियो में देखी थी कि मेरा ना बहुत सारा ओपन पोर्स है, जो जिसका भी बहुत सारे ओपन पोर्स होते हैं ना, जो सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर है यहाँ पे मैं लगा रही हूँ, मेरे पास एक ही प्राइमर है, तो वो उसको ना दबा दबा के जैसे टैप टैप करके मैं लगा रही हूँ ना, वैसे ही लगाना पड़ता है, क्योंकि वो जो पोर्स है ना उसके अंदर जैसे फिल हो जाए, ये सेट हो जाए उसके बाद, ताकि हमारा मेकअप जो है फ्लॉलेस लगे, ठीक है। इस हिसाब से मैं अपना मेकअप कर रही हूँ। और बाल में बहुत सारा तेल था, मैं कोई भी प्लानिंग करके नहीं की हूँ, ऐसे ही बैठी थी, मुझे बहुत मन हुआ मेकअप करने का, सो सोची कि मैं ट्राई कर देती हूँ। वैसे भी <laughs> दो चार सेल्फी भी भेज दूँगी मेरा मेकअप का, Husband को कैसा लगा करके। तो बस यही था आज का मेकअप। और फाउंडेशन, फाउंडेशन को भी मैं बहुत ही कम अमाउंट में लगा रही हूँ। और क्या है पता है, मेकअप जो मेरा केक ही हो जाता था ना मेकअप है, इसलिए मैं ये भी ट्रिक ट्राई की हूँ कि आप एक साथ बहुत ज़्यादा ना लगाओ, बस हल्का हल्का करके डॉट डॉट करके लगाओ और ब्लेंडिंग करते जाओ, ताकि ना आपका फ्ले फ्लॉलेस होगा बेस और केकी नहीं होगा। ये भी मुझे काम आया बहुत ज़्यादा ये वाला ट्रिक।
तो यहाँ पे मैं कर रही हूँ काम अपना फेस पे और घर के पीछे आप देख सकते हैं पूरा बेड गंदा होकर पड़ा है, उसके ऊपर ध्यान बिल्कुल भी मत दीजिएगा क्योंकि सर्दी का मौसम है, हम जब बैठते भी हैं ना तो कंबल ओढ़ के बैठते हैं, ठीक है। सो <laughs> जब सोते हैं तो छोड़िए, दो कंबल साथ में ओढ़ना पड़ता है। तो बस यही था आज का मेकअप। उसके बाद बच्चे बच्चे मुझे गाइड करते हैं, मम्मी ये वाला ऐसे करो, वो वाला वैसे करो। उनका बात भी सुनना पड़ता है क्योंकि वो भी कभी कभी ना पूरा सही, एकदम सही बात बोलते हैं। इसीलिए किसी को इग्नोर मत कीजिए, चाहे आपको मेकअप आता हो नहीं आता हो। तो बस यही है। अभी मैं स्माइल कर रही हूँ, ठीक है। स्माइल क्यों कर रही हूँ? क्योंकि मैं ब्लश लगा रही हूँ। आज मैं गाल को ना इतना गुलाबी बनाऊंगी, इतना गुलाबी बनाऊंगी जैसे गुलाब भी शर्मा जाए। और नाक में भी लगा दे रही हूँ ब्लश, एकदम गुलाबी गुलाबी गाल, लाल लाल होंठ। और आँख को तो मैं आज इतना काजल लगाने वाली हूँ, इतना काजल लगाने वाली हूँ ना, जब भी मेरे Husband मेरे आँखों में देखें तो वहीं पे डूब जाएं एकदम इतना। और दाल चुपचाप खा लें, उनको वो दाल भी टेस्टी लगे। आज इतना काजल लगाने वाली हूँ मैं, आप भी लगाइएगा ये वाला ट्रिक <laughs> ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ठीक है। ये देखिए ना, मैं भर भर के लगा रही हूँ लेकिन बहुत ही कम अमाउंट में। और ये है नाक, नाक का काम कर रही हूँ, नाक को साफ बना रही हूँ। तो नाक का ना बहुत बड़ा रोल होता है हमारी लाइफ में, पता है। मतलब कुछ भी प्रॉब्लम हो ना, सब आके नाक गड़ाते रहते हैं दूसरों के मामले में, ठीक है। तो इसीलिए दूसरे के मामले में कोई नाक ना अड़ाए। और और एक बात, आ, नाक कब कटता है पता है? जो माँ बाप का जो इज्जत है वो लड़की के कुछ कर देने से उनका नाक कट जाता है, ऐसा कुछ मानना है। तो वो सब का तो पता नहीं, हम चमकाते हैं नाक को, ठीक है, कटाएंगे नहीं, चमकाएंगे। तो बस मेरा नाक भी चमक गया। अभी मैं हाईलाइटिंग कर रही हूँ। आज इतना चमकूंगी, इतना चमकूंगी, अगर खाते खाते लाइट भी चला जाए ना तब भी मेरा हाइलाइटर से एकदम चारों तरफ रोशनी फैल जाए और हमारा डिनर बहुत अच्छे से हो जाए। इतना मैं हाइलाइटर लगा के चम चमक जाऊंगी, खुद को चमका दूंगी, ठीक है ना। और एकदम ना आज का मेकअप मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत ही अच्छा, एकदम हर चीज़ में बहुत ही कम अमाउंट में यूज़ करके बहुत अच्छा मेकअप हुआ था। हाँ, थोड़ा सा कमी था <laughs> बालों में, जैसे कि थोड़ा सा स्ट्रेटनिंग या कर्लिंग कर लेने से बहुत अच्छा रहता। और ये ना आप डे में भी ये वाला लुक ट्राई कर सकते हो, मस्त था एकदम।
और ये रहा मेरा हाइलाइटर, एकदम बहुत अच्छे से चमका दी, नाक को भी पूरा शार्प कर दी। तो फाइनली मेरा फेस बेस मेकअप कंप्लीट हुआ। अभी मैं आईब्रो बनाई। आईब्रो का भी एक बहुत बड़ा स्टोरी है मेरा। मैं एक महीने से पार्लर का चक्कर काट रही हूँ, लेकिन मेरा आईब्रो नहीं बन पा रहा है। और ये आ गया मेरा बच्चे मुझे डिस्टर्ब करने। उनको मैं जब भी कुछ काम करती हूँ ना, वो लोग मेरे आ जाते हैं बीच में। तो क्या करूँ? ठीक है, कोई बात नहीं। मेरा काजल मेरा बेटा ला के मुझे दिया, मम्मी तुम्हारा काजल वहाँ पे पड़ा हुआ था करके, तो thank you उसको। आईब्रो में ऐसे ही उसको थोड़ा सा शेप दे रही हूँ, क्योंकि मैं नहीं बनवाई हूँ क्या तो क्या करूँ, है ना। तो बस आईब्रो को दे के मैं शेप दे दे के काजल के ऊपर जाऊँगी। अभी ना मुझे एक गाना याद आ रहा है, तो वो थोड़ा गाना भी गा लेती हूँ। सजना है मुझे सजना के लिए, सजना है मुझे सजना के लिए। बाथरूम सिंगर हूँ, लेकिन अच्छा लग रहा है। सजना है मुझे सजना के लिए, आज दाल उनको खिलानी है, मेरे काले काले आँखों में डुबानी है, सजना है मुझे सजना के लिए। हाय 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 हाय, मैं तो पूरा श्रेया को भी मात दे दूँगी। तो चलिए मेकअप मेरा कंप्लीट हो गया। दो चार सेल्फी भेजती हूँ। अरे ऑनलाइन है Husband. अरे सिंदूर लगाना भूल गई मैं, थोड़ा सिंदूर लगा लेती हूँ, नहीं तो फिर बोलेंगे अरे इतना मेकअप किया सिंदूर लगाना भूल गई। तो उसको कैसे भूल सकती हूँ, लगा लेती हूँ सिंदूर थोड़ा ज़्यादा भर के एकदम से। हाँ अभी सेल्फी के लिए सही है, लेकिन बाल का थोड़ा सा मैं सेटिस्फाई नहीं हूँ। कोई बात नहीं, दो सेल्फी ले लेती हूँ। ऑनलाइन है Husband, हाँ हो गया। तो चलिए सेल्फी भेजती हूँ। क्या मैसेज किए, मेकअप की दुकान, ठीक है आने दो, वो दाल भी नहीं खिलाऊंगी। वैसे मुझे तो पसंद है, मैं तो अच्छी लग रही हूँ, है ना। आपका क्या ख्याल है कमेंट सेक्शन में बताना मुझे। वाह, चलिए दाल का छौंक लगा लेती हूँ।